इस वीडियो में बताने वाले हैं फिजिक्स का चैप्टर टेन, जिसका नाम था Alternating Current, और पार्ट वन पहले वीडियो में बता चुके हैं और अभी बताएँगे पार्ट टू, और पार्ट टू में क्वेश्चन चौबीस से बताएँगे। तो इस वीडियो का क्वेश्चन है चौबीस नंबर, आभासी धारा होती है। आभासी धारा शिखर धारा बटा दो होती है। आभासी धारा का सूत्र बताना, तो आभासी धारा शिखर धारा बटा दो इसका फॉर्मूला होती है। एक पूरे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान होता है। एक पूरे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान कितना होता है? तो शून्य होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आधे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान होता है। अब आधे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान कितना होता है? आधे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान होता है, तो आधे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का माध्य मान कितना होता है? तो माध्य मान two I zero by pi होता है। यदि किसी परिपथ में प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल का शिखर मान ई जीरो हो तो वर्ग माध्य मूल मान क्या होगा? तो वर्ग माध्य मूल मान ई जीरो बाई रूट दो होगा। अट्ठाईस नंबर, प्रत्यावर्ती धारा के मूल माध्य वर्ग मान और इसके शिखर मान का अनुपात होता है। तो मूल माध्य मान और इसके शिखर मान का अनुपात एक बटा रूट दो होता है। अगला क्वेश्चन, एक प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण है। अब प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण दे रहा है I is equal to I one cos omega T plus I two sine omega T. तो इसके लिए वर्ग माध्य मूल धारा होगी। अब समीकरण दे दिया और इसके लिए पूछ रहा है कि वर्ग माध्य मूल धारा कितना होगा या क्या होगा, तो इसका हो जाएगा बी नंबर आंसर हो जाएगा one by root two I one square plus I two square का होल हाफ, यानी वन बाई टू स्क्वायर होगा इसका, यानी ये होल स्क्वायर नहीं है, हाफ स्क्वायर है। एक एल सी आर परिपथ में आर वोल्ट आर बराबर वी आर, एक एल सी आर परिपथ में वी आर बराबर चालीस वोल्ट, वी एल बराबर नब्बे वोल्ट तथा वी सी बराबर साठ वोल्ट है। परिपथ में प्रयुक्त स्रोत की वोल्टता कितनी होगी? तो परिपथ में स्रोत की वोल्टता पचास वोल्ट होगी। किसी प्रत्यावर्ती परिपथ में आर बराबर पच्चीस ओम, एल बराबर एक एम एच, कोमा वी जीरो बराबर पचास वोल्ट तथा ओमेगा बराबर पचास हर्ज, तो अनुनाद, अनुनाद की स्थिति में परिपथ में प्रवाहित धारा का मान कितना होगा? तो ये इसका हो जाएगा रूट दो एम्पियर। अगला क्वेश्चन, एल सी आर परिपथ में अनुनाद की स्थिति में शक्ति गुणांक कितनी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक आंसर होगा क्योंकि इसकी शक्ति गुणांक कितनी होती है, एक होती है। अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, तैंतीस number question, L C R परिपथ में महत्तम धारा के लिए, अब पूछ रहा है कि एल सी आर परिपथ में महत्तम धारा के लिए इसमें से कौन सा सूत्र होगा? तो एल सी आर परिपथ में महत्तम धारा के लिए ओमेगा स्क्वायर बराबर वन बाई एल सी होगा। अब यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो डायनेमो है। डायनेमो के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। यदि किसी डायनेमो के आर्मेचर की परिक्रमण चाल दुगुनी कर दी जाए तो प्रेरित विद्युत वाहक बल होगी, तो प्रेरित विद्युत वाहक बल भी दुगुना हो जाएगा। ट्रांसफार्मर एक युक्ति है। अब ट्रांसफार्मर कैसी युक्ति है? तो ट्रांसफार्मर एसी वोल्टता बढ़ाने या घटाने की युक्ति है। ट्रांसफार्मर किसकी युक्ति है? तो ट्रांसफार्मर एसी वोल्टता बढ़ाने या घटाने की युक्ति है। जैसे कि एक उदाहरण दे रहे हैं, पोल। पोल जो रहता है एक निश्चित दूरी पर उस पर ट्रांसफार्मर लगाया जाता है, ठीक है। पोल जो लाइन बिजली वाला का पोल होता है, बिजली वाला तार का, तो उस पर निश्चित दूरी पर ट्रांसफार्मर लगाया जाता है क्योंकि वहाँ बिजली की आपूर्ति सही तरीके से हो जाए। तो ट्रांसफार्मर तो ये आसानी से याद रहा हो जाएगा। और, और ये सब जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है और ये क्वेश्चन कहीं भी पूछा जा सकता है। तो ट्रांसफार्मर एक युक्ति है, तो एसी वोल्टता बढ़ाने या घटाने की युक्ति है, या इसको पूछ सकते हैं एसी वोल्टता को बढ़ाने या घटाने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो ट्रांसफार्मर कहते हैं। ट्रांसफार्मर में अपरिवर्तित रहने वाली राशि है, तो ट्रांसफार्मर में आवृत्ति जो एक ऐसी राशि है जो हमेशा अपरिवर्तित रहती है, ये नहीं बदलती है। तो इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था सैंतीस। अब नेक्स्ट वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक इस वीडियो में बने रहें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें।